नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। बुधवार को नगर पंचायत कार्यालय परिसर में एसडीएम अनिल कुमार कटियार की अध्यक्षता में पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि के अंतर्गत जिन महिला लाभार्थियों को लाभ मिला है या मिल रहा है, उनको वो प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री आवास योजना के लाभार्थियों को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का टीवी पर लाइव संबोधन दिखाया गया।
बालिकाएँ व महिलाएँ आज सरकारी योजनाओं का लाभ लेकर स्वयं आत्मनिर्भर बनकर अपने परिवारों को भी आत्मनिर्भर बना रही है। प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री आवास योजना से ग्रामीणों व शहरी गरीबों को आवास मिल रहा है। आने वाले दो वर्षों में सभी के पास अपना आवास होगा। प्रधानमंत्री शहरी आवास की तीनों किस्तें एक साथ तीन लाख बयालीस हजार तीन सौ बाईस लाभार्थियों को दो हजार चार सौ नौ करोड़ रुपए एक साथ खातों में भेजा गया। इस अवसर पर ईओ सुभाष चंद्र, नगर पंचायत घिरोर, बीडीओ धीरेन्द्र कुमार यादव, जे प्रशांत कुमार यादव, लिपिक अतिक अहमद, सभासद काकुल शर्मा, ब्रह्माचंद कुमार, संजीव शाक्य, राम औतर, रौनक गांधी आदि के साथ दर्जनों महिलाएँ मौजूद रही। BCN NEWS के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।
बुधवार की सुबह जानी थाना क्षेत्र में घर में अकेली महिला की चाकू से गोद कर बेरहमी से हत्या कर दी गई। कातिल इतना बेरहम था कि चाकू टूटने तक महिला पर वार करता रहा।
दरअसल कलंजरी गाँव का रहने वाला राजू राजस्थान में ठेकेदार का काम करता है। इन दिनों राजू अपने काम से राजस्थान गया हुआ है। बताया जाता है बुधवार की सुबह राजू के बच्चे आशु और शैली अपने स्कूल चले गए। इस दौरान राजू की पत्नी कुमुद और उसका देवर दीपक घर पर अकेले थे। कुछ देर बाद दीपक भी किसी काम से घर से बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद जब दीपक वापस लौटा तो कुमुद के कमरे का दरवाजा खुला हुआ था। दीपक ने भीतर जाकर देखा तो फर्श पर खून से लथपथ उसकी भाभी कुमुद की लाश पड़ी थी। कुमुद की हत्या बेरहमी के साथ चाकू से गोद कर की गई थी। टूटा हुआ आधा चाकू भी फर्श पर पड़ा ही था। वहीं घर में सेफ और अन्य चीजों का सामान बिखरा हुआ था। घटना के बाद क्षेत्र में हड़कंप मच गया। जानकारी के बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
थाना जानी के ग्राम कलंजरी में एक महिला जिनका नाम कुमुद शर्मा पत्नी राजू है, उम्र लगभग 45 वर्ष, उनका घर में शव मिलने की सूचना प्राप्त हुई है। तत्काल सभी अधिकारियों के द्वारा मौका मुआयना किया जा चुका है। शव को पोस्टमार्टम हेतु भिजवाया जा रहा है। परिजनों के तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत करवाया जा रहा है। अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
जांच के दौरान सामने आया है कि दीपक के घर से जाने के कुछ देर बाद भीख मांगने वाला व्यक्ति घर में दाखिल हुआ था। पुलिस आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे खंगाल रही है। एसपी देहात केशव मिश्रा ने घटना के जल्द खुलासे का दावा किया है।
समाजवादी पार्टी के निर्धारित पैड पर लिखा चौदह सूत्रीय ज्ञापन सौंपने से पूर्व ही जिलाध्यक्ष ने फाड़ के फेंक दिया। जिलाध्यक्ष की इस हरकत को देख पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों ने तत्काल दूसरा ज्ञापन मांगा, जिसके बाद उप जिलाधिकारी को सौंपा गया।
उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में समाजवादी पार्टी द्वारा गणतंत्र दिवस के अवसर पर अपने घोषित कार्यक्रम के अनुसार सुबह करीब 10 बजे राष्ट्रीय ध्वज को फहराकर जहां राष्ट्रगान गाकर सलामी दी गई, तो वहीं करीब एक बजे किसानों के सहयोग में एक ट्रैक्टर मार्च का आयोजन भी करने का प्रयास किया गया, जिस मौके पर उपस्थित पुलिस के आला अधिकारियों के साथ भारी पुलिस बल ने जहाँ नाकाम कर दिया, तो वहीं समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष तेजपाल प्रमुख द्वारा खुद ही चौदह सूत्रीय ज्ञापन जो समाजवादी पार्टी के निर्धारित पैड पर लिखा गया था, जिसको उप जिलाधिकारी को सौंपने से पूर्व ही फाड़ कर फेंक दिया गया। तो वहीं समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों ने अपने जिलाध्यक्ष की इस हरकत को देख तत्काल दूसरा ज्ञापन मांग कर उप जिलाधिकारी को सौंपने का काम किया। हमारे संवाददाता से बात करते हुए अपर पुलिस अधीक्षक सर्वेश कुमार मिश्र ने बताया कि बिना अनुमति समाजवादी पार्टी के लोगों द्वारा एक मार्च निकालने का प्रयास किया गया था, जिसे संविधान के दायरे में भारी पुलिस बल तैनात कर समाजवादी पार्टी के जिला कार्यालय के बाहर ही रोक दिया गया
देखिए, समाजवादी पार्टी द्वारा एक ट्रैक्टर रैली निकाले जाने का कार्यक्रम था, जिसकी उनके द्वारा अनुमति मांगी गई थी, लेकिन क्षेत्राधिकार वाले मजिस्ट्रेट द्वारा अनुमति निरस्त कर दी गई थी। उसी की दृष्टिगत रखते हुए इनके कार्यालय पर आज एक यहाँ पर गोष्ठी हुई थी। उसके बाद इन लोगों की प्लानिंग थी कि हम रैली निकालेंगे, किंतु यहाँ पर पर्याप्त पुलिस बल लगा करके उनकी रैली निकालने को विफल कर दिया गया है।
था। इस दौरान जो भी वैधानिक कार्रवाई समाजवादी पार्टी के नेताओं पर बनेगी वह की जाएगी।
आज जो है इस समय लोकतंत्र की सरेआम हत्या है। भारतीय जनता पार्टी ने लोकतंत्र की हत्या की है और इसी के परिप्रेक्ष्य में हम समाजवादी लोग, किसानों से जुड़े लोग हैं, क्योंकि किसान परिवार से आते हैं आदरणीय अखिलेश यादव जी भी, हम लोग किसानों के साथ हैं और किसानों के ही उसमें अभी हमारे प्रदेश अध्यक्ष हमारे भाई रामकरण निर्मल जी ने भी बताया आपको, तो हमारा सिर्फ और सिर्फ कहना है कि उत्तर प्रदेश एक तानाशाह सरकार है जो लोकतंत्र की हत्या करने पर निराधार से तुली हुई है। लोकतंत्र की हत्या निराधार की जा रही है।
BCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के निर्देशानुसार अपर पुलिस अधीक्षक नगर देहात सहित समस्त क्षेत्राधिकारियों तथा थाना प्रभारियों द्वारा मैफोर्स के अपने अपने क्षेत्र में सरकारी शराब के ठेकों और दुकानों पर चलाया सघन चेकिंग अभियान।
वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार सिंह के निर्देशानुसार अपर पुलिस अधीक्षक नगर देहात सहित समस्त क्षेत्राधिकारियों, थाना प्रभारियों द्वारा मैफोर्स के अपने अपने क्षेत्र में सरकारी शराब के ठेकों, दुकानों पर सघन चेकिंग अभियान चलाया गया। अभियान के दौरान जनपद में संचालित सभी देशी विदेशी मदिरा व बियर आदि की दुकानों, ठेकों पर स्टॉक का निरीक्षण किया गया तथा सभी के लाइसेंस एवं रेट लिस्ट को चेक किया गया तथा दुकानों ठेके पर मौजूद संदिग्ध वाहन व्यक्तियों को भी चेक किया गया। इसके अतिरिक्त मुख्य रूप से यह भी चेक किया गया कि किसी शराब की दुकान ठेके पर किसी प्रकार की कोई अवैध शराब अथवा कोई अपमिश्रित शराब आदि का विक्रय तो नहीं किया जा रहा है। सभी सेल्समैनों को सचेत किया गया कि अपने ठेके दुकानों पर किसी प्रकार की कोई अपमिश्रित शराब की बिक्री न की जाए जिससे आमजन को कोई क्षति पहुंचे। अगर कोई सेल्समैन इस तरह की कृत्य में संलिप्त पाया जाता है तो उसके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट।
घने कोहरे के चलते हादसा, रोडवेज ने टेंपो को मारी टक्कर, एक की मौत, दो गंभीर घायल। मौके पर लगा जाम, पुलिस ने गाड़ियों को साइड कराकर जाम खुलवाया। घने कोहरे की वजह से हुआ बड़ा हादसा, एक की मौके पर मौत, दो की हालत गंभीर। डॉक्टरों ने घायलों को किया हायर सेंटर रेफर। पुलिस ने मृतक का शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। रोडवेज चालक परिचालक बस छोड़कर हुआ फरार। बुलंदशहर के कोतवाली खुर्जा नगर निकट सहीपुर मोड़ पर हुआ हादसा।
आ, ये ऑटो जेवर के लिए बुकिंग में जा रहे थे। इसमें दो पैसेंजर बैठी हुई थी ऑटो के साथ। उधर से रोडवेज आ रही है जेवर रोड से खुर्जा के लिए। और रोडवेज और ऑटो में एक्सीडेंट हुआ है। एक ख़त्म हो गया है दो गंभीर हैं। रेफर के लिए अलीगढ़ भेजा जा रहा है।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। साक्षी महाराज को भाजपा का लोडर कहा गए ओपी राजभर, कहा इन्हें उल्टा सीधा बोलने के लिए बीजेपी ने रखा। भाजपा पर तंज कसते हुए बोले, आमजन के मुद्दे भटकाने वाली पार्टी, हिंदू मुसलमान के नाम पर लड़ने वाली पार्टी। किसानों के बवाल पर कहा संघ व भाजपा की साजिश, असली राष्ट्रद्रोही किसान नहीं संघ व भाजपा वाले। फारूखाबाद से वापस जाते वक्त पत्रकारों से रूबरू हुए सुहेलदेव भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर। भागीदारी संकल्प मोर्चा की जोरदारी से चुनाव लड़ने की कही बात, कहा पिछड़े व मुसलमान मिलकर भाजपा को पछाड़ेंगे। मिर्जापुर के कछवा थाना क्षेत्र के महामलपुर में उस समय सनसनी फैल गई जब गांव के ही एक 14 वर्ष के बच्चे का शव हत्या के बाद गड्ढे में फेंका मिला। बच्चा आज सुबह अपने दोस्त के साथ गया था, इसके बाद उसका शव मिला। पुलिस के मुताबिक मृतक किशन हरिजन अपने पड़ोसी दोस्त धीरज के साथ सुबह 6 बजे गया था। उसका शव गांव में ही एक गड्ढे में फेंका मिला। उसके सिर पर वार कर हत्या की गई थी। पुलिस की जांच में प्रथम दृश्य में दो दोस्तों के बीच पैसे को लेकर विवाद की बात सामने आ रही है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही मामले का खुलासा किया जाएगा।
एक्चुअली एक गढ़ौली गांव है कटका के पास, थाना कछवा, जनपद मिर्ज़ापुर में।
आज सुबह जो है सूचना मिली है कि एक बच्चे की लाश एक गड्ढे के पास मिली है। तो तदनुसार हम लोग घटनास्थल पर गए थे और घटनास्थल पर देखने से पाया गया उसके सर पर चोट लगी थी और ऐसा लगता है किसी गांव के ही व्यक्ति ने उसकी हत्या कर दी है। और बाद में जो थोड़ा बहुत बातें हुई हैं उस बात के आधार पर पता चला कि गांव का एक बच्चा है जो कि सत्रह अठारह साल का है, उससे उसका विवाद चल रहा था। दोनों एक ही बिरादरी के थे और कुछ जो सिक्के वगैरह खेलते हैं आपस में, उसी में कुछ विवाद चल रहा था उसका। और हमें कुछ और तथ्य भी सामने आए हैं जो भी विवेचना का विषय वस्तु है।
BCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।